Dear student, myself Mujahid Khan और आपका प्यारा सा channel IDEAL COACHING CLASSES AKOLA। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे Phosphorus Halide। Phosphorus के दो हालाइड है हमारे सिलेबस में दिए हुए। नंबर वन है इसमें phosphorus trihalides, okay, और सेकंड है phosphorus pentahalide। ठीक है, ध्यान से देखिएगा phosphorus trihalides कौन-कौन से हो सकते हैं। एक्स बेटा यहाँ पर रहेगा, एक्स में भी F C L B R और आई। ओके, तो देखिए फॉस्फोरस के हालाइड कौन-कौन से हैं, P C L three, P F three, okay, P B R three और P I three. But we know very well क्या ज़्यादातर हम कौन सा यूज़ करते हैं, phosphorus trihalides। Okay, और phosphorus pentahalide देखिए, मतलब यहाँ पर एक्स हो सकता है F C L B R, I नहीं हो सकता, मतलब P C L five, P F five, P F five और पी बी आर फाइव है ना, P I five not exist, not exist, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सेंट्रल एटम फॉस्फोरस है और आयोडीन का साइज बहुत बड़ा है। साइज आयोडीन का बहुत बड़ा होने की वजह से मॉलिक्यूल के बीच में रिपल्शन होगा और मॉलिक्यूल के बीच में अगर रिपल्शन होगा तो ये मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं होता। ठीक है, therefore okay P F I not exist. तो ध्यान से देखिए बेटा, दो टॉपिक पढ़ना है हमारे को, एक phosphorus trihalides और एक पढ़ना है phosphorus pentahalide। अब phosphorus trihalides की एग्जांपल पढ़ेंगे हम, phosphorus trichloride, phosphorus trichloride मतलब P C L three, phosphorus trichloride, और दूसरा रहेगा phosphorus pentachloride। तो phosphorus trichloride और phosphorus pentachloride, phosphorus trichloride का हमारे को पढ़ना है preparation, property, structure, uses. Pentahalide का भी पढ़ना है हमारे को प्रिपरेशन, प्रॉपर्टीज, स्ट्रक्चर, यूजेस। लेकिन स्ट्रक्चर और यूजेस P C L three और पी सी एल फाइव की हम कंबाइन पढ़ेंगे, प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज दोनों के सेपरेट पढ़ेंगे। ओके, चलिए बेटा ध्यान से देखिए, phosphorus trichloride, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे सर इसका प्रिपरेशन। ओके, क्या phosphorus trichloride हम कैसा तैयार करेंगे। नंबर वन देखिए, जब हम व्हाइट फॉस्फोरस का रिएक्शन करवाते हैं क्लोरीन के साथ, ओके, तो इसमें तैयार होगा बेटा P C L three phosphorus trichloride। कितने पी है इसमें, चार है, बैलेंस कर दिया मैंने। सी एल कितने हो गए, बारह, तो छः मोल। ओके, फॉस्फोरस क्लोरीन के साथ रिएक्शन करके phosphorus trichloride तैयार करता है। क्या तैयार करेगा, phosphorus trichloride। Okay, second example देखिए बेटा, जब व्हाइट फॉस्फोरस का रिएक्शन S O C L two के साथ होता है, ठीक है ना, थायोनिल क्लोराइड, तो ध्यान से देखिए क्या तैयार होगा इसमें। इसमें तैयार होगा P C L three plus S two C L two plus okay plus S O two sulphur dioxide gas liberated. क्या लिबरेट होगा? सल्फर डाइऑक्साइड गैस सर यहाँ से लिबरेट होगा। ओके, पी कितने हैं? चार। चलिए मैंने बैलेंस कर दिया हूँ, लेकिन सी एल देखिए बेटा कितने हो गए यहाँ पर, बारह और दो चौदह। यहाँ पर अगर हम सात लेंगे तो बैलेंस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए ऑड ऑक्सीजन हो जा रहा है और इवन चाहिए। मैं आठ मोल लेकर के ट्राई करता हूँ। देखिए आप, पी बैलेंस हो गया सर, सी एल कितने यहाँ पर सोलह, बारह और चार सोलह। चलिए बैलेंस कर दिया हूँ मैंने। एस कितने बेटा आठ, चार और चार, ये आठ बैलेंस। ऑक्सीजन कितने आठ बैलेंस। ओके, तो देखिए प्रिपरेशन, दो प्रिपरेशन है इसकी कि फॉस्फोरस का रिएक्शन जब हम क्लोरीन के साथ करवाते हैं तो ये तैयार करेगा फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड, और फॉस्फोरस का रिएक्शन S O C L two के साथ करवाते हैं तो ये तैयार करेगा पी सी एल थ्री और सल्फर डाइऑक्साइड गैस लिबरेट होगा। ओके, यहाँ तक क्या आपको समझ में आ गया? ये था प्रिपरेशन ऑफ फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड। इसमें कोई डाउट है क्या आपको? No sir. इसके बाद देखिए बेटा properties, properties of phosphorus trichloride, it is a colourless, colourless oily liquid. ये कलरलेस ऑयली लिक्विड होता है। Phosphorus trichloride is a colourless oily liquid. Okay, इसके बाद ध्यान से देखिए, अब केमिकल प्रॉपर्टी साथ में कंबाइन करके पढ़ाता हूं। पी सी एल थ्री का हाइड्रोलाइसिस करने पर तैयार होगा बेटा इसमें H three P O three phosphorus acid, phosphorus acid तैयार होगा सर इसमें। Okay, plus H C L hydrochloric acid. तो ऑक्सीजन कितने? तीन है। चलिए ये बैलेंस कर दिया मैंने। सी एल कितने? तीन, तीन एच सी एल, ये बैलेंस हो गया बेटा। ओके, पी कितना था? एक बैलेंस, एच कितने? छः, three plus three balance. Okay, इसके बाद देखिए थर्ड है इसमें क्या फॉस्फोरस ट्राइक्लोरेट का रिएक्शन क्लोरीन के साथ करवाते हैं हम तो ये तैयार करेगा फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड। क्या तैयार करेगा? फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड। ठीक है, नेक्स्ट फोर्थ है इसमें क्या अगर फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड का रिएक्शन हम ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ करवाते हैं, याद आ रहा हूँ आपको अल्कोहल फिनॉल ईथर में कार्बोक्सिलिक एसिड में हमने रिएक्शन पढ़े हैं। ओके, देखिए इसमें क्या तैयार होगा, यहाँ मैंने तीन मोल ले लिया, तीन इधर ट्रांसफर कर दिया हमने, thrice C H three C double bond O bond C L, हमेशा तीन मोल लेने हैं इसके। ओके, ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ, plus H three P O three ये रहेगा बेटा बाय प्रोडक्ट। देखिए तीन ओ एच और एक फॉस्फोरस है ना, तीन सी एल यहाँ ट्रांसफर, ये तैयार होगा बेटा यहाँ पर एसिटाइल क्लोराइड। क्या तैयार होगा? एसिटाइल क्लोराइड, और एक बाय प्रोडक्ट है इसमें फॉस्फोरस एसिड। नेक्स्ट फिफ्थ है इसमें क्या, इथाइल अल्कोहल का रिएक्शन करवाएँगे हम PCl3 के साथ। तीन मोल ले लिया हमने यहाँ पर, तीन Cl यहाँ पर ट्रांसफर, बताइए thrice C two H five bond C L plus तीन ओ एच और एक phosphorus, that is H three P O three phosphorus acid by product, और तैयार हो गया इसमें इथाइल क्लोराइड। क्या तैयार हो गया? Ethyl chloride. इसमें कोई डाउट है क्या आपको? नेक्स्ट, इसके बाद देखिए यहाँ पर हम फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड का रिएक्शन करवाएँगे सिल्वर साइनाइड के साथ। ओके, तीन मोल ले लिया बेटा मैंने यहाँ पर, तीन A G C L thrice A G C L plus P C N by three. C N कितने हैं? तीन है बैलेंस और एक फॉस्फोरस। ओके, और तैयार हो गया इसमें A G C L silver chloride. यहाँ तक क्या आपको कोई डाउट है क्या? देखिए अभी हमने क्या क्या पढ़े, इसके प्रिपरेशन पढ़े सर और प्रॉपर्टीज पढ़े, ठीक है ना। इसमें कोई डाउट है क्या आपको? ठीक है, स्ट्रक्चर और यूजेस बाकी है जो हम पी सी एल फाइव की और पी सी एल थ्री की एक साथ पढ़ेंगे। सेकंड कंपाउंड है बेटा इसमें, ध्यान से देखिएगा, phosphorus pentachloride, phosphorus pentachloride, okay, that is called as क्या है, पी सी एल फाइव है ना, उसका फॉर्मूला है। क्या पढ़ेंगे सर हम इसका? सबसे पहले पढ़ेंगे preparation, preparation of phosphorus pentachloride. तो नंबर वन, जब phosphorus means white phosphorus excess of chlorine के साथ रिएक्शन करता है तो ये तैयार करेगा फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड। क्या तैयार करेगा? Phosphorus pentachloride. P कितने बेटा? चार है यहाँ पर, चलिए मैंने बैलेंस कर दिया हूँ। Cl कितने हो गए? ट्वेंटी, तो यहाँ पर आपको दस मोल लेना है, हो गया बैलेंस, ठीक है। इसके बाद देखिए फॉस्फोरस का रिएक्शन जब हम करवाते हैं S O two C L two sulphuryl chloride के साथ, किसके साथ में? सल्फ्यूरिल क्लोराइड के साथ करवाते हैं। ओके, तो ये तैयार करेगा P C L five plus S O two sulphur dioxide gas liberated. यहाँ पर और एक बाय प्रोडक्ट था एस टू सी एल टू, यही डिफरेंस है दोनों में, ठीक है। तो ध्यान से देखिए बेटा हम इसको बैलेंस कैसा करेंगे। पी कितने? चार, चलिए मैंने बैलेंस कर दिया, लेकिन सर यहाँ पर सी एल तो ट्वेंटी हो गया, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो यहाँ पर आपको टेन मोल लेना है, चलिए बैलेंस कर दिया मैंने। एस कितने हैं? टेन है सर, ओके, ये बैलेंस। ऑक्सीजन कितने? Twenty, balance. ओके, इसमें कोई डाउट है क्या? प्रिपरेशन आप समझ गए? हाँ। इसके बाद देखिए प्रिपरेशन के बाद में रहेगा प्रॉपर्टीज, फिर स्ट्रक्चर और यूजेस, ये नोट किया आपने। चलिए अब ये टॉपिक इजी है इसलिए मैं थोड़ा सा स्पीड से पढ़ा रहा हूं इसे, ओके, मतलब कम समय में आपका ये कवर हो जाना। अगर आपको लगता है कि सर ये फास्ट हो रहा है तो स्पीड थोड़ी कम कर दीजिए आप यूट्यूब पर। ओके, देखिए प्रिपरेशन के बाद में रहेगा बेटा प्रॉपर्टीज, फिर स्ट्रक्चर और लास्ट यूजेस, प्रॉपर्टीज। ओके, तो first PCl5 is a yellowish, yellowish white colour powder. PCl5 ये येलोइश वाइट कलर पाउडर होता है, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड, यहाँ से स्टार्ट कर देंगे इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज। क्या यहाँ पर देखिए आप, इथाइल अल्कोहल का रिएक्शन PCl5 के साथ जब हम करते हैं तो ये तैयार करेगा ethyl chloride plus POCl3 plus HCl। देखिए एक Cl मैं यहाँ ट्रांसफर कर दिया हूँ, C two H five C L हो गया, H और ये Cl, okay, एक फॉस्फोरस एक ऑक्सीजन तीन Cl, ये बाय प्रोडक्ट। ओके, थर्ड है, ध्यान से देखिए बेटा, C H three bond C double O H, इसका रिएक्शन करवा रहे हैं हम PCl5 के साथ। ओके, एसिटिक एसिड जब रिएक्शन करता है फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ तो ये तैयार करेगा एसिटाइल क्लोराइड। देखिए बेटा, C H three bond C double bond O bond C L plus H C L, okay, और एक मेन प्रोडक्ट रह गया इसमें POCl3। देखिए यहाँ पर भी सेम प्रोडक्ट बना था, ethyl chloride, ethyl chloride, acetyl chloride, acetyl chloride, लेकिन जब PCl3 का रिएक्शन करवाए थे हमने एसिटिक एसिड और इथाइल अल्कोहल के साथ, तो बाय प्रोडक्ट है इसमें H three P O three और यहाँ पर एक मेन बाय प्रोडक्ट है POCl3। ये आपको डिफरेंस समझ में आ गया। चलिए इसके बाद देखिए फोर्थ, PCl5 का जब हम हाइड्रोलाइसिस करते हैं, बेटा ध्यान से देखिएगा, पहले बनाएगा ये POCl3 plus दो मोल ऑफ HCl, क्यों? क्योंकि दो H प्रेजेंट थे सर यहाँ पर, दो H दो Cl by product. Okay, ये POCl3 बना दिया इसने, इसका नाम है phosphorus oxychloride, phosphorus oxychloride. Further POCl3 का जब हम हाइड्रोलाइसिस करते हैं, कितने यहाँ पर Cl है बेटा, तीन है, ठीक है ना। तो देखिए क्या बनेगा इसमें H three P O four और HCl, कितने Cl बोला था मैंने आपको, तीन, ठीक है ना। तो H कितने हो गए, थ्री प्लस थ्री सिक्स, ये तीन बैलेंस, छः balance, three plus three balance है ना, तीन H तीन Cl, thrice H C L by product. Okay, तीन हाइड्रोजन एक फॉस्फोरस और चार oxygen, three plus one four. Okay, ये तैयार हो गया बेटा यहाँ पर फॉस्फोरिक एसिड। ये डिफरेंस है दोनों में, ध्यान से देखिएगा आप। यहाँ पर बताया मैंने आपको फॉस्फोरस एसिड मीन्स जब हम PCl3 का हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो इसमें तैयार होगा फॉस्फोरस एसिड, और जब हम PCl5 का हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो उससे तैयार होगा फॉस्फोरिक एसिड। क्या तैयार होगा, फॉस्फोरिक एसिड। ओके, इसके बाद देखिए फिफ्थ नंबर ये है क्या, finely divided metal particles Ag और tin. Okay, finely divided use किया हूं मैंने, इसका रिएक्शन करवाएंगे हम PCl5 के साथ, किसके साथ में, PCl5 के साथ। ओके, तो ये बनाएगा बेटा AgCl क्या बना देगा, ए जी सी एल, और यहाँ पर भी ये बना देगा S N C L four, okay, और एक by product P C L three plus P C L three, ठीक है। अब इसे हम बैलेंस कैसे करेंगे, सुनिए आप ध्यान से। यहाँ पर सी एल कितने थे, पाँच थे सर, तीन ये बैलेंस हो गए, चार, ये दो कर देंगे इधर पाँच, दो मोल लेना आपको ए जी के, ए जी सी एल बन गए, ओके। यहाँ पर देखिए बेटा क्या बना है बताइए आप, यहाँ पर बन गया देखिए S N C L four, okay, लेकिन सी एल कितने, चार तीन सात, यहाँ पर पाँच है, तो हम एक काम करते हैं इसके दो मोल लेके एक बार ट्राई करके देखते। दो फॉस्फोरस बैलेंस, एक S N balance, C L कितने दस, चार छः दस balance, S N C L four. देखिए बेटा प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज ये पढ़ ली हमने, इसका दो टॉपिक बाकी है, that is structure और लास्ट है यूजेस, ओके। ध्यान से देखिएगा, structure of P C L three and P C L five, ठीक है। पी सी एल थ्री और पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर कैसा रहेगा, बहुत ही सिंपल है, ठीक है ना। और लास्ट यूजेस, चलिए ध्यान से देखिए आप, स्ट्रक्चर ऑफ एक है बेटा पी सी एल थ्री, एक है पी सी एल फाइव, ओके। देखिए फॉस्फोरस एक दो तीन, एक सी एल, दूसरा सी एल, तीसरा सी एल और एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, बराबर है। तो देखिए यहाँ पर फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड तैयार होता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन से, क्योंकि तीन सिग्मा बॉन्ड एक लोन पेयर है। It is form by S P three hybridization, ये तैयार होता है बेटा एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन से, first point, okay. Second point देखिए, क्या इसका स्ट्रक्चर आपको पिरामिड के ऐसा दिखाई दे रहा, तेरा है ना, बराबर है, पिरामिड्स के ऐसा दिखाई दे रहा। It has pyramidal structure, it has pyramidal structure, इसका स्ट्रक्चर होता है पिरामिड के जैसा, बस कोई खास नहीं है, बस ये देखिए एक पिरामिड्स बन गए यहाँ से ऐसा, ठीक है ना, स्ट्रक्चर। बस ये दो चीज़ें आपको याद रखना है, ठीक है। पी सी एल फाइव ध्यान से देखिएगा आप, एक फॉस्फोरस, सी एल कितने, एक दो तीन, ओके। देखिए बेटा ध्यान से, एक सी एल, दूसरा सी एल, तीसरा, चौथा और ये पांचवा। कितने सी एल है? पाँच है सर। ये जो आपको एंगल दिखाई दे रहा है ये होता है बेटा 90 डिग्री का और ये होता है 120 डिग्री का। कितना? 90 और 120 डिग्री। ये एक्सियल जो बॉन्ड लेंथ आपको दिखाई दे रहा ये होता है बेटा 240 पी एम पिकोमीटर। और ये ट्रायंगल की मतलब देखिए यहाँ पर ट्रायंगल के अंदर जो आपको दिखाई दे रहा है इसका बॉन्ड लेंथ होता है 202 पी एम पिकोमीटर। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये स्ट्रक्चर है इसका गैसियस और लिक्विड फेज। कौन से फेज में? गैसियस और लिक्विड फेज का स्ट्रक्चर है। ओके, ध्यान से देखिए, सिग्मा बॉन्ड कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच सिग्मा बॉन्ड है। तो ध्यान से देखिए, it is form by, it is form by S P three D hybridization, सही है ना? पाँच सिग्मा बॉन्ड है, कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा? S P three D hybridization. अब इसमें देखिए सारे इलेक्ट्रॉन जो है बॉन्ड पेयर है, तो इसका स्ट्रक्चर ये कौन सा है बोलो? ट्राइगोनल बाइपिरामिडल्स, बराबर है। कौन सा है? Trigonal, it has trigonal bipyramidal structure, bipyramidal structure. इसका स्ट्रक्चर होता है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। देखिए ये ट्राइगोनल तो आपको समझ में आ गया। अब पिरामिड्स ध्यान से देखिएगा, ये इस तरह एक बराबर है और दूसरा ये बराबर है। देखिए it has trigonal bipyramidal structure, ठीक है ना। इसके बाद देखिए इसमें दो एक्सियल बॉन्ड होगी और तीन इक्वेटोरियल पोजीशन। देखिए it has two axial bond, दो एक्सियल बॉन्ड है एंड थ्री इक्वे, इक्वेटोरियल, इक्वेटोरियल bond are equivalent. ये क्वेश्चन पूछा था नीट 2018 या फिर 19 आई थिंक। ओके, तो देखिए ये जो ट्रायंगल के अंदर जो आपको बॉन्ड लेंथ दिखाई दे रहा है, ओके, ये सारे इक्वल हो गए, इसको बोलेंगे हम इक्वेटोरियल बॉन्ड, और ये क्या रहेगा? एक्सियल, एक्सिस के ऊपर है, ठीक है ना। यहाँ तक कि कोई डाउट है क्या आपको? नेक्स्ट, इसके बाद देखिए PCl5 is unstable, unstable in solid state. Solid state में ये PCl5 unstable होता है, ठीक है ना। तो फिर सॉलिड स्टेट में ये कौन सी फॉर्म में रहेगा? तो देखिए सॉलिड स्टेट में ये होता है बेटा PCl6, PCl6 positive इसके फॉर्म में होगा, या फिर PCl4 negative ये फॉर्म में एग्जिस्ट होता है। सॉलिड फॉर्म में PCl5 exist नहीं होता due to Due to asymmetrical structure, due to asymmetrical structure, asymmetrical structure की वजह से ये सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं होता। ओके, तो एक लास्ट टॉपिक समझाना बाकी है, बस दो तीन मिनट का टॉपिक रह गया, that is last uses. Okay, number one देखिए, means PCl3 and PCl5, uses of PCl3 and PCl5, they are act as a chlorinating, chlorinating agent, chlorinating agent के तौर पर इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सेकंड, दे आर, दोनों भी, they are used in the manufacture of, manufacture of organic compound, organic compound तैयार करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ओके बेटा, ध्यान से देखिएगा, ये टॉपिक था हमारा 15 ग्रुप एलिमेंट्स। एक लास्ट टॉपिक बाकी है, that is oxy acid of phosphorus. उसमें पढ़ेंगे हम H O P, hypo orthopyro, hypophosphorous acid, orthophosphorous acid, pyrophosphorous acid. फिर उसके बाद में hypophosphoric acid, ortho orthophosphoric acid, pyrophosphoric acid और लास्ट टॉपिक पॉलीमेटाफॉस्फोरिक एसिड, जिसे हम ग्लेशियल फॉस्फोरिक एसिड भी कहते हैं। इस तरह हमारा 15 ग्रुप एलिमेंट्स एंड हो जाएगा। चलिए ठीक है, बाय।